Hello friends, welcome to Affairs Cloud, we learn to lead. मेरा नाम विकास है।
तो दोस्तों आज की वीडियो में हम कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs डिस्कस करेंगे जून मंथ के। ये वीडियो बहुत हेल्पफुल रहने वाली है आपके लिए, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके जल्दी से सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को लाइक कर दें और इस वीडियो के लिंक को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर करें। तो आइए फ्रेंड्स अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आपके लिए कुछ important information.
Hello friends, welcome to Affairs Cloud, we learn to lead. मेरा नाम विकास है। हमारी एक ऐप है कैरियर्स क्लाउड के नाम से, जो आप प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप प्ले स्टोर से एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं, इंस्टॉल करते हैं, आपके पास ऐसा पेज खुलेगा एक। उस पर आपको जाके अपनी गूगल आईडी से आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद ही जैसे ही आप लॉगिन करके अपनी एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो आपको एक विंडो ऐसी दिख जाएगी। इस विंडो में आपको देखेंगे तो आपको Current Affairs का एक सेक्शन दिखेगा। यहाँ पे आपको Current Affairs, इस पर क्लिक करते ही आप हमारे Current Affairs के सेक्शन में आ जाएंगे। हमारा Current Affairs का जो सेक्शन है, जो हम आपको कोर्स प्रोवाइड करते हैं एप्लीकेशन में, बहुत अच्छा कोर्स है। आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। टू मैं आपको बता देता हूँ, ये कोर्स ऐसा है कि आपको कम से कम एक ही क्वेश्चन आप कम से कम चार से पाँच बार रिवाइज करेंगे, इतना हेल्पफुल रहने वाला है आपके लिए। देखते हैं हम आपको क्या प्रोवाइड करते हैं। हम आपको Current Affairs Hindi में प्रोवाइड कर रहे हैं और हिंदी के साथ साथ हम इंग्लिश में भी प्रोवाइड करते हैं। जो कंटेंट होता है वो भी हिंदी में लिखा होता है। पहली चीज़, हम आपको डेली Current Affairs प्रोवाइड कर रहे हैं। डेली PDF मिलेगी आपको, डेली आपको क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में मिलेगा, ठीक है। आपको डेली के बीस क्वेश्चन मिलेंगे जिसको पढ़ के आप जिसकी अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं, और ये बहुत हेल्पफुल होता है रिवीजन में। क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे आपको Current Affairs के, Current Affairs format, question answer के फॉर्मेट में। फिर ऐसे ही आपको वीकली मिलेगा, जो आपके पूरे वीक के क्वेश्चंस, आप डेली क्वेश्चंस आपको PDF मिलेगी, उनमें से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उनका आपका एक तो क्विज हुआ करेगा हर वीक। पचास क्वेश्चन का क्विज बहुत होता है आपको, पचास क्वेश्चन वीक के मतलब सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गए। उसके साथ साथ क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में आपको हिंदी की ई बुक प्रोवाइड होगी, जिसमें आपको सारे पैराग्राफ वाइज या फिर एक क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में आपको सारे वीक के Current Affairs मिलेंगे। ऐसे ही फिर तीसरा हम आपको प्रोवाइड करेंगे मंथली PDF। PDF आपकी हिंदी में ही होगी, आपको टॉप हंड्रेड क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे, ठीक है। जो पूरे महीने के सौ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो आपको एक PDF प्रोवाइड की जाएगी, उसमें मिलेंगे। वो आपको क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में भी प्रोवाइड होंगे। तो आप देख रहे हैं हम आपको कितनी अच्छी चीज़, और ये आपका पूरा एक साल का कोर्स होता है। आपको दो कोर्स के ऑप्शन मिलेंगे, एक तो होगा फॉर वन ईयर, एक होगा फॉर टू ईयर।
अगर आप न्यू एस्पिरेंट हैं, आपको मतलब अभी आपने प्रिपरेशन जस्ट स्टार्ट की है, तो I will suggest आप दो साल का कोर्स परचेज करें। बट आप एक रेगुलर एस्पिरेंट है और पढ़ रहे हैं तो आप एक साल का कोर्स भी परचेज कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट थिंग इसकी बात ये है कि हम आपको अलग बैंकिंग अवेयरनेस के भी क्वेश्चंस प्रोवाइड करते हैं। बैंक से रिलेटेड जो आपके क्वेश्चंस होंगे सब इसमें हम अपना कोर्स में कवर कर देते हैं। बहुत अच्छा कंटेंट होता है, कंटेंट में आपको कोई शिकायत नहीं होगी एंड डेली अपडेट होता है, आपको डेली PDF मिलेंगी, उसकी भी कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है। इसके अलावा आप देखेंगे तो हम वेरियस एग्जाम्स की PDF भी प्रोवाइड करती हैं, जो आपको आगे क्वेश्चंस, आप आगे पेपर सॉल्व करने में बहुत हेल्प मिलेगी। अब कुछ क्वेश्चंस होते हैं जैसे कि कई सारे इंपॉर्टेंट डेज हो गए महीने के, फिर बुक्स और ऑथर्स, कौन सी बुक रिलीज हुई है, कौन सी ऑथर ने क्या बुक अभी पब्लिश की है, फिर उसके बाद इंडेक्सेस हो गए, रिपोर्ट्स हो गई, ठीक है, फिर कोई फेस्टिवल सेलिब्रेट किया गया है या कोई योजना आई है, तो ये काफ़ी सारे टॉपिक्स होते हैं। तो ये टॉपिक वाइज Current Affairs भी हम आपको 20 टाइप के PDF प्रोवाइड करते हैं, जिसमें 20 अलग-अलग टॉपिक्स होते हैं और ये आपको हर महीने अपडेट होती रहती हैं ये चीज़। तो सोचिए आपको कितना अच्छा पैकेज मिल रहा है, कितना अच्छा कोर्स मिल रहा है, ठीक है। इसके अलावा देखो कितनी सारी चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं हम आपको। इसके अलावा स्टेट Current Affairs, हर स्टेट के Current Affairs भी आपको इंडिविजुअली प्रोवाइड होते हैं इसके साथ, ठीक है। तो देखिए हम आपके लिए कितनी मेहनत कर रहे हैं, आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ सब्सक्राइब बटन दबाना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। इसके अलावा आप सभी फ्रेंड्स के लिए मेरी तरफ से एक गिफ्ट, जैसे ही आप पेमेंट करने वाले होंगे हमारी एप्लीकेशन में, वहीं पर आपको नीचे एक कोड डालने का ऑप्शन मिलेगा। अगर वहां पर आप Vikas10 कोड डालते हैं तो आपको सीधा 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। सिर्फ Vikas10 आपको कोड उसमें यूज करना है एंड मेरी तरफ से आप सभी के लिए एडिशनल 10% डिस्काउंट। तो जाइए जल्दी से हमारे कोर्सेज को देखिए एंड उसको परचेज कीजिए। तो आइए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स हमारा पहला क्वेश्चन है, ये पूछ रहा है कि identify the country that signed an MOU with India के साथ एक कंट्री ने एमओयू साइन किया एक जॉइंट वर्किंग ग्रुप सेटअप करने के लिए, किस फील्ड में? एग्रीकल्चर फील्ड में, ताकि उसके अंदर दोनों कंट्रीज काम कर सके मिलके और डेवलपमेंट और ज़्यादा अच्छे से हो सके उस पर्टिकुलर फील्ड, और उसका नाम है एग्रीकल्चर, ठीक है। ये भी चीज़ याद रखने की है कि फील्ड का नाम क्या है, एग्रीकल्चर। दो कंट्री जिन्होंने साइन अप एक एमओयू साइन किया जॉइंट वर्किंग ग्रुप बनाने के लिए, वो है इंडिया और आपकी क्या, फिजी, ठीक है। ऑप्शन 5 आपका करेक्ट है, इंडिया और फिजी मिलके एक जॉइंट वर्किंग ग्रुप बनाएंगे ताकि किस फील्ड में, एग्रीकल्चर फील्ड में अच्छा बेहतर काम हो सके, डेवलपमेंट देखी जा सके। चलो फिजी के बारे में अगर बात करें तो कैपिटल क्या है फिजी की, सुवा। करेंसी क्या रहेगी फिजी की, फिजियन डॉलर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए। What are the points that are correctly related to the high level defense meeting between the tri service army, navy और एयरफोर्स जिनके बीच में हुई, that took place in June 2021। मतलब कह रहा है कि हाई लेवल डिफेंस मीटिंग हुई थी एक तीनों फोर्सेस की, आर्मी, नेवी और एयरफोर्स की। ठीक है, अब उसमें से आपको बताना है, आगे तीन ऑप्शन दे दिए ए बी सी, क्या उनमें से कौन सा ऑप्शन ठीक है और कौन सा गलत है, ये आपको मुझे बताना है। जल्दी से पढ़िए। बच्चे आंसर भी करना स्टार्ट कर देते हैं बिना क्वेश्चन पढ़े, एटलीस्ट पढ़ तो लो एक बार किसमें लिखा क्या है। ऑप्शन ए क्या कह रहा है, the committee discussed on the creation of integrated tri service theatre commands and including paramilitary forces under the home ministry to the theatre command. तो हाँ, ये जो ट्राई सर्विस मीटिंग हुई थी ना आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के बीच में, इसमें बात की गई कि ट्राई सर्विस थिएटर कमांड्स बनाए जाएंगे। अब जैसे हम देख रहे हैं चाइना की तरफ से भी एक काफ़ी ज़्यादा प्रेशर बिल्डअप हो रहा है, पाकिस्तान की तरफ से भी, इवन नेपाल भी थोड़ा थोड़ा बीच में स्टार्ट हुआ था प्रेशर बिल्डअप, लेकिन बात चीज़ें ठीक होती आ रही है। ठीक है, तो उसके ध्यान में रखते हुए अपने डिफेंस को स्ट्रॉन्ग करने के लिए हमने ट्राई सर्विस थिएटर कमांड के डेवलपमेंट की बात की गई इस ट्राई सर्विस मीटिंग में। चलिए ठीक है, पहली ए ऑप्शन तो करेक्ट है आपका। दूसरा कह रहा है जो ये आपकी तीन इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड्स होगी ना, ये रिकमेंड की गई थी शेखतर कमेटी के द्वारा। ठीक है, क्या ये ऑप्शन ठीक है? ये बिल्कुल ठीक है, शेखतर कमेटी के द्वारा रिकमेंड की गई थी। और जो तीन इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड्स होंगी ना, पहली तो होगी नॉर्थ नॉर्दर्न, ठीक है, दूसरी आपकी होगी वेस्टर्न, ठीक है, और तीसरी होगी आपकी साउदर्न। ये तीन आपकी सर्विस कम थिएटर कमांड्स बनेगी। नॉर्दर्न में आप जैसे नॉर्थ में देखेंगे तो चाइना है, तो ये चाइना को काउंटर करने के लिए। वेस्ट साइड आपका पाकिस्तान पड़ जाता है, तो ये पाकिस्तान को काउंटर करने के लिए हुई। और साउथ की बात करें तो साउथ में जैसे सी आ जाता है आपका, तो यहाँ पे भी हमने देखा है कि चाइना अपना दबदबा या फिर अपनी फोर्सेस के डेवलपमेंट में, जैसे नेपाल में इन्होंने एक पोर्ट को हथिया लिया था, क्यों? क्योंकि वो एक स्ट्रेटेजिक कमांड हो जाती है। तो इसी वजह से आर्मी अपने नेवी नेवल बेसिस को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, मैरीटाइम एरिया को स्ट्रॉन्ग करने के लिए साउदर्न ट्राई थिएटर कमांड की भी बात की गई। तो ये हो गया अपना मैरीटाइम एरिया को कवर या फिर एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन को प्रोटेक्ट करने के लिए ये साउदर्न कमांड की डेवलपमेंट की बात की गई। तो बिल्कुल ठीक बात है, शेखातर कमेटी के द्वारा ये बात की गई। फिर तीसरा कह रहा है कि जो इंडिया की पहली ट्राई सर्विस थिएटर कमांड थी ना ऑफ आर्म्ड फोर्सेस, कहां पे एस्टेब्लिश की गई थी? पोर्ट ब्लेयर 2001 में। ये भी ऑप्शन बिल्कुल ठीक है कि जो पहली थिएटर कमांड थी ना वो आपकी अंडमान एंड निकोबार के पोर्ट ब्लेयर में एस्टेब्लिश की गई थी, और कब एस्टेब्लिश की गई थी? 2001 में। तो तीनों ऑप्शन आपके यहाँ पे करेक्ट हो जाते हैं। नेक्स्ट, Identify the country that signed an MOU, ये हम कर चुके हैं Fiji, repeated question. Next, India is the dash largest source of FDI. FDI आपका फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट और ऑफ यूनाइटेड किंगडम। कह रहा है कि इंडिया कौन से नंबर पे आता है एफडीआई रिसोर्स के लिस्ट में फॉर यूनाइटेड किंगडम, और यूके का ही जो आपका यूनाइटेड किंगडम है उसका टॉप मोस्ट कंट्री कौन है जो एफडीआई लाता है उनके लिए, तो कौन सा है? और ये रिपोर्ट किसके द्वारा रिलीज की गई? इनवर्ड इन्वेस्टमेंट स्टैटिस्टिक्स के द्वारा, जो कि यूके ने ही रिलीज की। हम बात कर रहे हैं यूके की, तो जो पहले नंबर पे आता है ना वो है यूएसए, ठीक है, ये टॉप सोर्स है एफडीआई का यूनाइटेड किंगडम के लिए। सेकंड पे आता है आपका इंडिया, ठीक है, पहले की बात की गई तो यूएसए हो गया, और फिर इंडिया की रैंक पूछी गई तो इंडिया सेकंड, तो ऑप्शन आपका बी करेक्ट है। चलो नेक्स्ट बात करते हैं। As per the state of economy report, ये रिपोर्ट का नाम है state of economy, released by dash, India was ranked dash in the terms of share of surplus transferred from central bank to governments. Central bank to government, ये एक बात की गई, surplus transferred from central bank to government, इसकी एक रिपोर्ट के अंदर आया और रिपोर्ट का नाम रहा स्टेट ऑफ इकोनॉमी। ये जो कि रिलीज किसके द्वारा की गई और इंडिया की क्या रैंक रही, इसमें ये पूछा गया आपसे, ठीक है, कि सेंट्रल बैंक ने गवर्नमेंट को पैसा भेजा, सिंपल चीज जो सिंपल बेसिक लैंग्वेज में, ठीक है, वो इसमें ये डाटा एक रिपोर्ट में आया जिसका नाम रहा स्टेट ऑफ इकोनॉमी। पूछा जा रहा है कि इस ये जो डाटे में ये जो स्टेट ऑफ इकोनॉमी की रिपोर्ट आई ये किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा रिलीज की गई और इस ऑर्गेनाइजेशन ने जो ये रिपोर्ट निकाली इस लिस्ट में इंडिया की जो रैंक रही वो क्या रही, ये बताओ, ठीक है। तो देखते हैं जो डाटा निकाला गया, ये रिपोर्ट निकाली गई किसके द्वारा, आरबीआई के द्वारा, और जो इंडिया की रैंक रहेगी वो रहेगी सेकंड, ठीक है। इन्होंने इस रिपोर्ट में एक बात और करी, India fifth largest foreign reserve holding country है वर्ल्ड का। कौन सा? Fifth largest. अभी रिसेंटली आप सुन रहे होंगे कि रशिया का जो फॉरेन रिजर्व है डॉलर का वो कितना हो गया है, जीरो हो गया है बिल्कुल, उन्होंने अपना रिजर्व को जीरो कर लिया है। और इंडिया का जो रिजर्व था अभी ऑल टाइम हाई पर चला गया था। क्या मुझे बता सकते हैं इंडिया का अभी आ, जो रिजर्व है स्विस बैंक्स में उसका अमाउंट भी एक रिसेंटली रिलीज किया गया था, वो अमाउंट क्या है? स्विस बैंक्स में इंडिया का कितना पैसा जमा है और स्विस बैंक में कौन सी कंट्री है जिसका पैसा सबसे ज्यादा जमा है? ये दोनों चीज आप मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा वीडियो देखने के बाद। नेक्स्ट, नेक्स्ट कह रहा है कि कौन सी कंपनी है जिसने इंडिया में first wallet auto top up feature launch किया यूजिंग यूपीआई ई मैंडेट। यूपीआई की full form unified payment interface, ठीक है। तो ये हो गया, कौन सी कंपनी ने किया है जल्दी बताओ, बताइए किस कंपनी के द्वारा ये करा गया, किस कंपनी ने ये यूपीआई मैंडेट्स को यूज करके एक टॉप अप फीचर लॉन्च किया, first wallet auto top up feature India में। इस कंपनी का नाम क्या रहेगा बताइए जरा।
और वो है फोन पे। ठीक है, फोन पे के द्वारा ये लॉन्च किया गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए, अगले क्वेश्चन को क्या कह रहा है। कह रहा है identity, identify the points that are currently related to BRICS green hydrogen summit 2021। BRICS green hydrogen summit 2021 की बात की गई। ब्रिक्स की कंट्रीज के नाम बताओ सबसे पहले तो कौन कौन सी होती है। बी से Brazil, Russia, India, China, South Africa. ठीक है, ये तो आपको क्लियर हो गया। अब कह रहा है और इन ब्रिक्स, ब्रिक्स की जो चेयरमैनशिप है अभी किसके पास है, इंडिया के पास है, ये भी क्लियर हो गया। अब ऑप्शंस पढ़ते हैं। BRICS countries jointly hosted the summit and set up an international standard for safe transportation and storage of green hydrogen. क्या ये ऑप्शन ठीक है? आइए देखते हैं। फिर नेक्स्ट कह रहा है the summit was virtually organised by the New Development Bank. क्या ये न्यू डेवलपमेंट के बैंक के द्वारा ऑर्गेनाइज कराई गई थी? देखते हैं। India launch the national hydrogen mission to boost the manufacturing of hydrogen and fuel cell technologies. ठीक है, ऑप्शंस को डिस्कस करने से पहले एक टर्म आया यहां पर, ग्रीन हाइड्रोजन। ठीक है, ग्रीन हाइड्रोजन क्या है आपका? ध्यान रखिएगा, हाइड्रोजन से हम सबको पता है एनर्जी डेवलप की जा सकती है। तो जब हाइड्रोजन को यूज करके उसका इलेक्ट्रोलिसिस किया जाता है ना, उससे रिन्यूएबल एनर्जी डेवलप की है, की जाती है। ठीक है, उस एनर्जी को ग्रीन हाइड्रोजन एनर्जी बोला गया। एंड याद रखिएगा, हाइड्रोजन से जो एनर्जी डेवलप की जाती है ना, उससे नो कार्बन एमिशन है, या फिर आप कह सकते हैं नो कार्बन फुटप्रिंट। ठीक है, उससे कोई हार कार्बन नहीं निकलता, तो मतलब वो पॉल्यूशन फ्री एनर्जी है, ग्रीन रिन्यूएबल सोर्स एनर्जी है, काफी अच्छी एनर्जी है, इसलिए उसको ग्रीन हाइड्रोजन बोला गया। ठीक, coming back to options, option A कह रहा है कि ब्रिक्स के द्वारा जॉइंटली होस्ट की गई है समिट, नहीं इंडिया ने कराया, तो पहला गलत हो गया। दूसरा कह रहा है the summit was virtually hosted by New Development Bank, क्या न्यू डेवलपमेंट बैंक ने की थी? नहीं, चेयरमैनशिप इंडिया के पास इंडिया ने करी थी। फिर India launch the national hydrogen mission to boost manufacturing of hydrogen and fuel cell technologies, तो बिल्कुल ठीक, ऑप्शन ठीक सी ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन हुआ आपका ऑप्शन सी। ऑलराइट, तो इसमें याद रखने की बात क्या है, ग्रीन हाइड्रोजन। अगला क्वेश्चन देखिए, Which company partnered with SBI cards to issue co-branded contactless credit cards to issue rewards on shopping? Shopping के टाइम पे रिवॉर्ड देने के लिए यूजिंग क्रेडिट कार्ड्स किस कंपनी ने या किस कंपनी ने एसबीआई के साथ, एसबीआई कार्ड के साथ टाई अप करा या पार्टनर किया, वो है फैबी इंडिया। ठीक है, नेक्स्ट पढ़िए। नेक्स्ट ये आपसे पूछा जा रहा है related to inaugural edition of ICC World Test Championship 2021 की बात की गई। इजी क्वेश्चन होना चाहिए, जल्दी से पढ़ के और आंसर कीजिए।
पहला क्वेश्चन ऑप्शन कह रहा है first edition of the ICC World Test Championship held in Wellington New Zealand was won by New Zealand. क्या कहां पर हुई थी ये आपको याद है? इंग्लैंड में हुई थी, ना कि न्यूजीलैंड में। तो पहला ऑप्शन तो यहीं गलत हो गया। ठीक है, आइए दूसरे पे चलते हैं। और इंग्लैंड में भी याद रखिएगा कहां पर, साउथ हैम्पटन में हुई थी। ऑलराइट, चलिए सेकंड ऑप्शन कह रहा है 9 teams completed the tournament where Marnus Labuschagne became the top scorer and Ravichandran Ashwin the top wicket taker. क्या ये ऑप्शन ठीक है? ये ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या है, ठीक है। कैसे ठीक है? अगर हम मार्नस की बात करें तो मार्नस ने जो रन बनाए थे, टॉप स्कोरर की बात की, वो भी आप आइडिया रखिएगा कितने हैं, 1675 रन्स। और हम बात कर रहे हैं फिर रविचंद्र अश्विन क्या बने, टॉप विकेट टेकर। तो रविचंद्र अश्विन की जो विकेट्स इन्होंने टोटल ली वो है 71। ये भी ऑप्शन बी आपका ठीक हो गया। ऑप्शन सी देखिए, at the end of the tournament India's Ravichandran Ashwin became the ICC's world number 1 allrounder cricket in the test cricket. क्या ये ठीक है? नहीं, ये ऑप्शन आपका गलत है। कौन बने हैं number 1, uh, ICC world's number 1 allrounder test cricketer? वो बने हैं आपके रविंद्र जडेजा। ठीक है, याद रखिएगा रविंद्र जडेजा आपके बने हैं number 1 allrounder in the test cricket. तो यहां से ऑप्शन आपका ओनली बी, ऑप्शन 4 ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे correctly related to initiatives made during the 2021 annual meeting of Reliance Industries Limited. Reliance Industries Limited के जो इनिशिएटिव्स लिए गए उनके बारे में देखना है कि कौन सा ऑप्शन ठीक है और कौन सा नहीं। तो आइए पढ़ते हैं। पहला कह रहा है कि RIL announce to set up Dhirubhai Ambani green energy giga complex in Pune Maharashtra at a cost of 75,000 crore rupees to boost clean energy sector. तो कहां पे ये सेटअप किया गया था, कोई आइडिया है इसका? हाँ, ये कह रहा है कि ऑप्शन ए में कि पुणे महाराष्ट्र में सेटअप किया गया Dhiru Ambani green energy giga complex Pune Maharashtra में पिछहत्तर हजार रुपए करोड़ का to boost clean energy sector. तो ये पुणे जो कह रहा है ना, वो पुणे में नहीं है आपका, कहां बनेगा? गुजरात में। और गुजरात में भी कहां पर? जामनगर में। ठीक है, जामनगर में गुजरात के ये आपका कॉम्प्लेक्स बनेगा, अंबा धीरूभाई अंबानी का green energy giga complex project. Amount इसकी पिछहत्तर हजार रुपए ही रहेगी। सेकंड पे आइए, तो पहला ऑप्शन तो आपका गलत हो गया। यासिर अल रमुनाया जो chairman of Saudi Arabia Aramco is set to join RIL board as an independent director. क्या ये इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होल्ड करेंगे? यस, हमने पढ़ा है ये, ऑप्शन बी आपका ठीक है। Third, Reliance Jio, Reliance Jio is to set to partner with Microsoft Azure to launch 5G services in India. नहीं, ये माइक्रोसॉफ्ट एजोर के साथ नहीं है, ये किसके साथ टाई अप करेंगे? गूगल के साथ। ठीक है, याद रखिएगा गूगल क्लाउड के साथ इनका टाई अप होगा to launch 5G services in India. तो ऑप्शन सी भी गलत हो गया, ऑप्शन 2 आपका करेक्ट।
Next, India's bank credit to GDP ratio increased to a 5% high over 56% 2020 में। इंडिया का जो bank credit to GDP ratio है ना, वो आपका ऑल टाइम हाई रहा पिछले पाँच साल का, छप्पन परसेंट बढ़ा 2020 में। ये डाटा पूछा जा रहा है कि किसके द्वारा रिलीज किया गया, ये किया जाता है बैंक ऑफ इंटरनेशनल सेटलमेंट्स के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट, इंश्योरेंस कंपनी का नाम पूछा गया इस क्वेश्चन में आपसे जिसने पार्टनर किया क्लोविया के साथ to launch women cancer shield. ये वीमेन कैंसर शील्ड आपकी एक इंश्योरेंस पॉलिसी है फीमेल ब्रेस्ट कैंसर पेशेंट्स के लिए, ठीक है। पूछा जा सकता है कि वीमेन कैंसर शील्ड आपकी किन पेशेंट्स के लिए है, तो ये आपके फीमेल ब्रेस्ट कैंसर पेशेंट्स के लिए इंश्योरेंस पॉलिसी निकाली गई थी। इंश्योरेंस कंपनी का नाम पूछा गया आपसे जिन्होंने क्लोविया के साथ ये टाई अप किया। तो जिस इंश्योरेंस पॉलिसी ने ये निकाला तो क्या है वो, उसका नाम वो है अलायंस इंश्योर, ठीक है। अलायंस इंश्योरेंस के द्वारा क्लोविया के साथ लॉन्च मिलके इन्होंने लॉन्च किया women cancer shield. Next, next question पढ़िए। ये कह रहा है कि आईएफएससीए, सबसे पहले आईएफएससीए क्या होता है, international financial services centres authority, ठीक है। इनके द्वारा एक अपॉइंट किया गया chairperson for the committee to examine global shipping practices and frame a road map for similarities in the GIFT City. Question समझे कि एक कमेटी बनी जो आपका ग्लोबल शिपिंग प्रैक्टिसेस का एक रोड मैप, मतलब आगे हम फ्यूचर में क्या प्लान रहेंगे, क्या प्रोसेस रहेगी, कैसे हमें इंपोर्ट एक्सपोर्ट, कैसे बिजनेस करना है, ये सारी चीज़ों को ध्यान रखने के लिए गिफ्ट सिटी में उस कमेटी को बनाया गया और वो चेयरपर्सन कौन रहे, तो वो रही आपकी वंदना अग्रवाल, ठीक है। पहला क्वेश्चन तो ये कंप्लीट हो गया। दूसरा आपको चीज पता होनी चाहिए गिफ्ट सिटी। गिफ्ट सिटी की फुल फॉर्म क्या है, Gujarat international financial finance technology city, ठीक है। G I F T Gujarat international finance technology city, ये कहां पर है, गुजरात में आ गया तो आपका नाम सिंपल क्लियर हो जाना चाहिए। ये गिफ्ट सिटी आपकी गिफ्ट सिटी कहां बनेगी, गुजरात में, ठीक। और इनके बीच में जो कमेटी के चेयरमैन चेयरपर्सन है वो कौन रहेंगी, वंदना अग्रवाल। नेक्स्ट, नेक्स्ट इज कि 2021 का international day against drug and abuse and illicit trafficking के डे हम सेलिब्रेट किया कब, 26 जून को। International day against drug abuse and illicit trafficking हमने ऑब्जर्व किया 26 जून को। उसकी थीम आपसे पूछी गई है कि उस दिन की थीम क्या रही। जो थीम रही वो है share facts on drug and save lives, ठीक है, ये आपकी थीम रही। नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका कि जून में the International Bank for Reconstruction and Development के द्वारा अठारह अठारह सौ साठ करोड़ का एक लोन पास करा गया फॉर इंप्लीमेंटिंग सॉल्ट प्रोग्राम। ये आपका किस स्टेट को इंडिया की बेनिफिट करेगा? सिंपल चीज, सबसे पहले तो आपको एक तो सॉल्ट की फुल फॉर्म पता होनी चाहिए।
सॉल्ट की अगर आपको फुल फॉर्म पता है, अगर आपको ये प्रोजेक्ट का नाम पता है तो ये क्वेश्चन डायरेक्टली सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, सॉल्ट होता है आपका supporting Andhra's learning transformation, supporting Andhra's learning transformation. ठीक है, मतलब आंध्र प्रदेश में आपकी एजुकेशन पे अच्छा वर्क करने के लिए, गवर्नमेंट स्कूल के अपलिफ्टमेंट के लिए वहाँ पे और ज़्यादा टेक मतलब आपके रिसोर्सेज प्रोवाइड की जाएं, एजुकेशन अच्छी दी जाए, टीचर्स वहाँ पे पोस्ट किए जाएं ताकि बच्चों को प्रॉपर फैसिलिटीज़ मिल सके एंड एजुकेशन मिल सके। ऑलराइट, तो ये सॉल्ट आंध्र प्रदेश का प्रोग्राम था। तो आईबीआरडी ने अठारह अठारह सौ साठ करोड़ रुपए का एक लोन आंध्र प्रदेश को या फिर सॉल्ट प्रोग्राम के इंप्लीमेंटेशन के लिए दिया। और सॉल्ट प्रोग्राम आपका किस स्टेट में है? ये आपका लागू हुआ है आंध्र प्रदेश में, ताकि एजुकेशन को फायदा हो सके वहां पे। Next, which organisation partnered with GAME? GAME है आपका global alliance for mass entrepreneurship. ठीक है, किस लिए? जो एमएसएमई सेक्टर है, मतलब आपके जो छोटे बिजनेसमैन हैं, उनको जो दिक्कत हुई है पेंडेमिक के दौरान, उनके जो बिजनेस इफेक्ट हुए हैं, उनको हेल्प करने के लिए किस ऑर्गेनाइजेशन ने गेम के साथ टाई अप किया? ये करा आपके सिडबी ने। सिडबी क्या होता है, आपकी फुल फॉर्म पूछी जा सकती है, तो सिडबी है small industries development bank of India. फिर सिडबी कब डेवलप हुआ था? 1990 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर लखनऊ, यूपी। ठीक, चलो अगला क्वेश्चन पढ़िए। किसको अपॉइंट किया गया as the chairperson of the government's three member task force on bureaucratic reforms through mission Karmayogi? Karmayogi एक मिशन है आपका। पहले तो आपको कर्मयोगी बताओ क्या है। कर्मयोगी है आपका जो जैसे हमारे सिविल सर्वेंट्स होते हैं, यूपीएस, आपके यूपीएससी से आईपीएस लग गए, आईआरएस, आईपीएस या जो भी हाई लेवल अथॉरिटी होती है, वो आगे हमारे क्या रोड मैप डेवलप करेंगे, मतलब आगे आगे कैसे आपका काम होगा, व्यापार कैसे होगा, बिजनेस क्या होंगे, क्या रूल्स होंगे। ठीक है, किसी पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में अगर कोई दिक्कत है, अगर वहां पे कोई फैसिलिटी कम है, या फिर जैसे अब हम देख रहे हैं सब कुछ हम इलेक्ट्रॉनिक होता जा रहा है, सब कुछ आपका ऑनलाइन सिस्टम हो रहा है, तो वहां पे क्या इंटरनेट प्रोवाइड किया जा रहा है या जो भी बेसिक फैसिलिटीज हैं क्या वो हो रही हैं या नहीं, वो सारे देखते थे। लेकिन अब उसको और प्रॉपर रोड मैप बना के एक अच्छे से करा जाएगा, तो वो है आपका मिशन कर्मयोगी। ठीक है, पहली चीज। तो इसको एक बार और देखें तो मिशन कर्मयोगी ये आपका national programme for civil service capacity building रहेगा। Comprehensive reform of the capacity building apparatus at individual, institutional and process levels for efficient public service delivery. ठीक है, ताकि लोगों को प्रॉपर सर्विस डिलीवरी हो सके, कोई दिक्कत ना आए। ऑलराइट, तो ये इसके लिए एक तीन मेंबर की कमेटी डेवलप की गई, उनके चेयरमैन पूछे गए कि कौन रहेंगे उस कमेटी के चेयरमैन, वो है S D Shiba, S D Shibu Lal ji. ठीक है, चलिए
नेक्स्ट है आपके union minister of MSME Nitin Gadkari ji ने एक एमएसएमई प्रेरणा लॉन्च किया, जो कि किस बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया और किस स्टेट में लॉन्च किया गया, ये पूछा गया आपसे। ठीक है, तो एमएसएमई ये प्रेरणा कहां पे लॉन्च किया गया और किस स्टेट, किसके द्वारा? सबसे पहले तो इंडियन बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया, पहला क्वेश्चन। दूसरा कहां पर लॉन्च किया गया? महाराष्ट्र में इसको लॉन्च किया गया। ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन हो गया फिफ्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक वर्चुअल मीटिंग हुई थी यूएन की high level dialogue on desertification, land degradation and drought के ऊपर, ठीक है, जिसमें इंडिया का टारगेट रहा to restore 26 million hectare of degraded land by कब तक, ठीक है। और इसमें पूछा गया कि किन के द्वारा ये वर्चुअली पार्टिसिपेट की गई थी मीटिंग, तो ये हमारे पीएम के द्वारा, नरेंद्र मोदी जी के द्वारा पार्टिसिपेट, पार्टिसिपेशन दिखा इस मीटिंग में। एंड जो इंडिया का टारगेट रहेगा 26 मिलियन हेक्टेयर लैंड को, डिग्रेडेड लैंड को वापस से रिस्टोर करने का, वो कौन क्या ईयर रहेगा? 2030 रहेगा। इंडिया की क्या रैंक रही वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स में 2021 के, जो कि चैरिटीज एंड फाउंडेशन के द्वारा रिलीज की गई। चैरिटीज एड फाउंडेशन के द्वारा वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स 2021 का रिलीज किया गया। पहला क्वेश्चन तो आपका यही हो गया। दूसरा पूछा गया कि इंडिया की क्या रैंक रही इसमें चैरिटीज गिविंग इंडेक्स में या वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स में, जो कि चैरिटीज एड फाउंडेशन के द्वारा रिलीज किया गया। तो देखो वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स में आपकी बात की गई है कि क्या चैरिटीज होती है, कौन कितना देश कितनी ज्यादा चैरिटी कर रहा है, दूसरों की हेल्प कर रहा है, ठीक है, वहां के लोग कितने ज्यादा चैरिटी करते हैं। तो इंडिया की जो रैंक रही ना इसमें, वो तो रही फोर्टीन्थ, ठीक है, और जिसने टॉप किया इसमें वो है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया ने इसमें इंडेक्स में, वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स में 2021 के टॉप किया, तो करेक्ट ऑप्शन हो गया फिफ्थ। इंडोनेशिया तो रहा फर्स्ट पर, सेकंड पर आपका कौन रहा? सेकंड पे आ गया आपका, आ, कीनिया, एंड थर्ड पे है आपका, कीनिया के बाद आ जाता है, एक मिनट एक मिनट, नाइजीरिया, ठीक है। पहले पे इंडोनेशिया, दूसरे पे कीनिया और तीसरे पे इंडोनेशिया, अ, तीसरे पे Nigeria. Next, to achieve net zero emissions by 2050, world should increase clean energy investment to एक ट्रिलियन डॉलर बाय कब तक? As per the financing clean energy transition in energy and developing economics report, जो कि किसके द्वारा रिलीज की गई। मतलब एक ऑर्गेनाइजेशन ने एक रिपोर्ट रिलीज की जिसमें बोला कि अगर हमें नेट जीरो एमिशन अचीव करना है ना 2050 तक, मतलब पॉल्यूशन हम एकदम जीरो एमिट कर रहे हैं, रिलीज कर रहे हैं एटमॉस्फेयर में, तो वर्ल्ड को एक ट्रिलियन डॉलर कब तक इन्वेस्ट करने पड़ेंगे क्लीन एनर्जी में। तो इंडिया, ये जो एक ट्रिलियन डॉलर का टारगेट है ना, ये कब तक सेटअप करना है हमें, कब तक इन्वेस्टमेंट करना है, तो वो है 2030 तक। और ये रिपोर्ट किसके द्वारा रिलीज की गई? आईईए के द्वारा, जो कि है international energy agency. Option three, option two. Next, which small finance bank collaborated with MoEngage to improve banking experience in the unserved and underserved regions of India? किस स्मॉल फाइनेंस बैंक ने
मो एंगेज के साथ एक टाई अप करा, किस लिए? बैंकिंग एक्सपीरियंस को इंप्रूव करने के लिए unserved and underserved regions of India में। तो कौन सा बैंक है? वो है आपका Ujjivan small finance bank. Ujjivan small finance bank आपका 2017 में डेवलप किया गया था और इसका जो हेडक्वार्टर रहेगा वो आपका है बेंगलोर कर्नाटका में। नेक्स्ट, किसने इंडिया को रिप्रेजेंट किया at the UN trade forum and was conducted under the theme dash? UN trade forum की थीम क्या रही और इंडिया से किस व्यक्ति ने उसमें पार्टिसिपेट किया? तो इंडिया से तो थे पीयूष गोयल जी, ठीक है, और जो थीम रही वो है आपकी towards a green and inclusive recovery, ठीक, तो करेक्ट ऑप्शन हो गया 2, पीयूष गोयल और towards a green. Who will be benefited through ICICI Stack, a first of its kind digital banking solution initiated by ICICI Bank? I repeat, who will be benefited through ICICI Stack? एक पहले टाइप का डिजिटल इनिशिएटिव है, banking solution initiative by ICICI bank. कौन होंगे? Corporates. Next, which bank partnered with LIC Card Services Limited to launch Shagun, एक contactless gift card for LIC? ये शगुन एक कॉन्टैक्टलेस गिफ्ट कार्ड है LIC का। पूछा जा रहा है कि किस बैंक ने पार्टनर किया LIC cards के साथ टू लॉन्च इट, तो कौन सा बैंक है? वो है IDBI bank. IDBI bank की अगर हम बात करें तो ये एस्टेब्लिश कब हुआ था? 2004 में। इनके सीईओ कौन है? राकेश शर्मा, और हेडक्वार्टर्स कहाँ है? मुंबई महाराष्ट्र में। मोस्ट ऑफ द बैंक के जो हेडक्वार्टर रहेंगे ना आपके मुंबई महाराष्ट्र में ही होते हैं। अगर कोई क्वेश्चन आपसे पूछा जाए और आपको उसका बैंक का हेडक्वार्टर नहीं पता तो चांसेस 99%, 99 नहीं 90% चांसेस आपके रहेंगे कि वो मुंबई महाराष्ट्र होगा। एक्सेप्शंस याद करने जरूरी होते ही हैं, ठीक। तो आगे देखते हैं, कह रहा है कि which bank partnered with Karix mobile to enable secured banking communications through WhatsApp. WhatsApp के थ्रू सिक्योर बैंकिंग कम्युनिकेशन हो सके इस वजह से एक बैंक ने कैरिक्स मोबाइल के साथ पार्टनर किया, उस बैंक का नाम बताइए, वो है एक्सिस बैंक, ठीक है। Next, dash design the world's first wooden satellite Visa WoodSat. काफी इंपॉर्टेंट रहेगा ये। वीजा वुडसेट के नाम से वर्ल्ड की पहली वुडन सैटेलाइट डेवलप की गई, किसके द्वारा वो डिजाइन की गई और लॉन्च कहां से की जाएगी? यूरोप स्पेस एजेंसी के द्वारा। हम पहले कह रहे थे कि जापान बनाएगा, जापान बनाएगा, 2023 तक उसको लॉन्च करेगा, लेकिन अभी रिसेंटली न्यूज आई कि किन के एक वुडन सैटेलाइट जो कि वीजा, वीजा वुडसेट के नाम से एक कंट्री ने उसको बना लिया, डिजाइन किया गया फिनलैंड के द्वारा। एंड यूरोपियन स्पेस एजेंसी उसको कहां से लॉन्च करेंगी? न्यूजीलैंड से। ठीक है, दोनों चीज याद रखिएगा। डिजाइन किसके द्वारा की गई वर्ल्ड की फर्स्ट वुडन सैटेलाइट? वीजा वुडसेट। किसके द्वारा? फिनलैंड के द्वारा। लॉन्च कहां से की जाएगी? यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा फिनलैंड न्यूजीलैंड से उसको लॉन्च किया जाएगा। नेक्स्ट, यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव किया restructuring of 41 factories of Ordnance Factory Board into 7 defence PSUs. Alright, 7 रहेंगे, याद रखिएगा। Next, India was ranked dash World Competitive Index 2021 की रैंक में, लिस्ट में इंडिया की क्या रैंक रही, जो कि इंस्टीट्यूट फॉर मैनेजमेंट डेवलपमेंट के द्वारा रिलीज की जाती है। I repeat, Institute for Management Development के द्वारा वर्ल्ड कॉम्पिटिटिव इंडेक्स 2021 रिलीज की गई। पूछा गया कि इंडिया की उसमें क्या रैंक रही और उस रैंक, उस लिस्ट में किसने टॉप किया, तो इंडिया की तो रैंक रही 43 और जिसने टॉप किया वो है स्विट्जरलैंड। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट, अगर सेकंड स्पॉट पूछा जाए तो सेकंड स्पॉट है आपका डेनमार्क और थर्ड स्पॉट रहेगा, सॉरी सेकंड स्पॉट है आपका स्वीडन और थर्ड स्पॉट है डेनमार्क। नेक्स्ट, नेक्स्ट है कि which bank launch a first of its kind digital lending platform utilising India Stack project to offer paperless personal loan. Paperless personal loan के लिए एक प्रोजेक्ट इंडिया स्टैक लॉन्च किया गया, किस बैंक के द्वारा? सिंपल क्वेश्चन, यह है इंडसइंड बैंक के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। Next, as per the annual bank statistics of 2020, Swiss National Bank India, ये स्विस नेशनल बैंक के एनुअल बैंक स्टैटिस्टिक की बात की जा रही है। India with over 20,000 crore deposit is placed at dash. यही क्वेश्चन मैंने आपको होमवर्क दिया था, ठीक है, और ये यहीं पे आ गया। तो इंडिया ने अभी दो बीस हजार रुपए करोड़, बीस हजार करोड़ रुपए का डिपॉजिट से भी ज्यादा हमने देखा स्विस नेशनल बैंक में, जो कि स्विट्जरलैंड के बैंक्स हैं। ऑलराइट, इसमें बोला गया कि इंडिया की क्या रैंक रही लिस्ट में, अगर हम सबकी बात करें, अगर जैसे हर कंट्री उसमें पैसा डिपॉजिट करती है, तो इंडिया ने 20,000 करोड़ रुपए डिपॉजिट किए, क्या लिस्ट में रैंक रही होगी उसकी, ठीक है, ये पूछा गया। और बोला गया कि उसमें टॉप डिपॉजिटर कौन है। इंडिया की रैंक तो रहेगी फिफ्टी फर्स्ट और जो टॉप डिपॉजिटर है वो है यूके, ठीक है, यूनाइटेड किंगडम। इन्होंने अप्रोक्सीमेटली अगर हम बात करें तो 377 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया इसमें। और सेकंड पे कौन रहा? यूएसए।
ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन हुआ आपका fifty first and UK. Next, India was ranked dash in the sustainable development report 2021, जो कि एसएसडीएन मतलब सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशन नेटवर्क के द्वारा रिलीज की जाती है। और इसमें किसने टॉप किया? तो देखो इंडिया की रैंक क्या रही, 120 सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट में 2021 की, एंड जिसने टॉप किया वो है फिनलैंड। तो करेक्ट ऑप्शन हुआ आपका option 2। Next, which country signed an MOU with India for enhancing bilateral cooperation, cooperation in the field of climate change and waste management? Climate change और वेस्ट मैनेजमेंट में कॉपरेशन बढ़ाने के लिए किस कंट्री ने इंडिया के साथ एक एमओयू साइन किया? वो है भूटान के साथ। Next, identify the bank that will be acquired by Centrum Financial Service Limited in the process of setting up a small finance bank. Small finance bank के सेटअप के लिए किस बैंक के द्वारा कौन सा बैंक एक्वायर किया जाएगा? सेंट्रम फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड के द्वारा। यह है Punjab and Maharashtra cooperative bank. Next कह रहा है कि यूएन जनरल असेंबली ने अभी रिसेंटली किन को अपॉइंट किया as their secretary general of UN? Secretary general UN के पहले कौन थे वो बताओ? एंटोनियो गुटेरेस। ठीक है, अब फिर से उन्हीं को यूएन जनरल, यूएनजीए जो कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली है, उनके द्वारा उनको वापस से रीअपॉइंट कर लिया गया है। ठीक है, तो कौन है वो? वो है एंटोनियो गुटेरेस। और उनका जो टाइम पीरियड रहेगा, टर्म रहेगा, कितने टाइम का रहेगा? 5 साल का रहेगा। तो मतलब एंटोनियो गुटेरेस अब 2026 तक United National General, United Nation General Assembly के सेक्रेटरी जनरल बन गए हैं। तो करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन 2। नेक्स्ट कि where did Indian Navy conduct a joint naval exercise with European Union naval force Somalia EU NAVFOR? ठीक है, आई रिपीट, इंडियन नेवी ने यूरोपियन यूनियन के साथ कहां पर एक जॉइंट नेवल फोर्स एक्सरसाइज की? वो की गल्फ ऑफ एडन ने। उस एक्सरसाइज का नाम याद रखिएगा, ईयू नेवफोर रहेगा। और इसके अलावा ईयू नेवफोर को एक और नाम से जाना जाता है, वो भी काफी इंपॉर्टेंट है, वो भी पूछा जा सकता है कि ऑपरेशन एटलांटा। ठीक है, ऑपरेशन ओ, ऑपरेशन एटलांटा। ठीक है, पूछा जाए कि ऑपरेशन एटलांटा किन के बीच हुआ था, तो इंडिया और किसके, यूरोपियन यूनियन के नेवल फोर्सेस के बीच में। कहां पे हुआ? गल्फ ऑफ एडन में हुआ। और उसका दूसरा नाम EU NAVFOR. Next, name the bank that signed an MOU with National Small Industries Corporation under NSIC Bank Credit Facilitation Scheme to provide loan to MSME sector. किस बैंक ने किया? यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा करा गया। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि इंडिया का जो रिटेल इन्फ्लेशन रेट है ना, वो क्या रहा एज पर आरबीआई। तो इंडिया का रिटेल इन्फ्लेशन रेट कितना रहा? 6.5% का। और इसके अलावा अगर मैं बात करूं होलसेल Price inflation, wholesale price inflation जो रेट कितना रहा बताइए? ये मई का डाटा है 12.94%। ऑलराइट, नेक्स्ट, किस ऑर्गेनाइजेशन ने पार्टनर किया national high speed rail corporation limited के साथ टू फॉर्मुलेट वर्ल्ड का पहला green rating system for high speed rails? किसके द्वारा किया गया? India, Indian green building council के द्वारा ये एक पार्टनरशिप की गई national, uh, high speed rail corporation limited के साथ। Next, which bank recently entered into a bancassurance partnership with SBI general insurance? की एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के साथ किस बैंक की पार्टनरशिप अभी रिसेंटली देखी गई? वो है आपकी IDFC first bank. Next, name the only PSU to feature in the top 50 India's great place to work list. ये एक इंडिया की top 50 great place to work list release की गई, इसमें इंडिया का एक ही पीएसयू आया, उस पीएसयू का नाम बता दो क्या है? वो है आपका NTPC, national thermal power corporation. और ये रिलीज किसके द्वारा की जाती है? Great place to work institute के द्वारा इसको रिलीज किया जाता है, इस लिस्ट को। जून में who was elected as the chief prosecutor of the International Criminal Court for a tenure of dash years? Karim Khan को आपका क्या एक चीफ प्रोसिक्यूटर, अ, इलेक्ट किया गया फॉर इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट का, और कितने टर्म पीरियड के लिए? 9 साल के लिए उनको इलेक्ट किया गया। तो ऑप्शन है फोर्थ करेक्ट, करीम खान, और उनका टर्म रहेगा 9 साल का। एक चीज और, अगर हम बात कर रहे हैं इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट की, तो ये बना कब था? ये आपका 2002 में बना था, और इसका जो हेडक्वार्टर रहेगा वो कहां पर है? हॉज में। हॉज कहां पर है? नीदरलैंड्स में। ठीक है। Next, in June dash setup India's first international maritime services cluster at GIFT City. GIFT City में किसके द्वारा इंडिया का पहला इंटरनेशनल मैरीटाइम सर्विस क्लस्टर बनाया गया या सेटअप किया गया? काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। ये किसके द्वारा करा गया है? ये आपका करा गया है, ये क्वेश्चन क्योंकि गिफ्ट सिटी से रिलेटेड हो गया ना, गिफ्ट सिटी आपकी गुजरात में है और पहला इंटरनेशनल मैरीटाइम सर्विसेज हो गया इसी वजह से, ठीक है। तो गिफ्ट सिटी कहाँ? गुजरात में, तो डेफिनेटली गुजरात मैरीटाइम बोर्ड के द्वारा करा गया होगा, और गुजरात मैरीटाइम के बोर्ड के द्वारा करा गया, लेकिन गिफ्ट सिटी में कहां पर ये डेवलप होगा? अहमदाबाद में डेवलप होगा, ये और याद रखिएगा। ओह सॉरी, ये होगा ऑप्शन आपका करेक्ट जो होगा वो है option fourth, Gujarat maritime board और अहमदाबाद। नेक्स्ट, Who was appointed as the interim CEO of HSBC India? HSBC India के इंटर्म सीईओ किनको बनाया गया? हितेंद्र डेव को, ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट, किनको अपॉइंट किया as the educational adviser of the World Bank? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। जिन ये है रंजीत सिन्हा दिसाले जी, और रंजीत सिन्हा दिसाले ही याद रखिएगा ये पहले इंडियन बने थे, ये फर्स्ट इंडियन बने हैं जिनको रिसेंटली 2020 का ग्लोबल टीचर प्राइज से सम्मानित किया गया था। ग्लोबल टीचर प्राइज 2020 का याद हो तो आपको रंजीत सिन्हा डिसाले जी थे, इनको मिला था। ठीक है, इसके अलावा आपको याद रखना है कि इनको adviser, educational adviser of the World Bank appoint किया गया है। ठीक, चलो, और अगर पूछा जाए कि रंजीत सिन्हा डिसाले किस स्टेट से बिलोंग करते हैं तो ये महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं। Next, which is the world's most livable city as per the global liveability index 2021 का, जो कि इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा रिलीज किया जाता है। पूछा जा सकता है कि ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स किसके द्वारा रिलीज किया जाता है? इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा। और पूछा गया कि दुनिया के सबसे मोस्ट लिवेबल सिटी कौन सी है as per your economic intelligence unit की रिपोर्ट के द्वारा, तो वो है ऑकलैंड न्यूजीलैंड की। ठीक है, पहले तो हो गई ऑकलैंड न्यूजीलैंड, फिर अगर मैं आपसे पूछूं या क्वेश्चन ही आ जाए तो सेकंड नंबर पे कौन है, कौन सी सिटी है, वो है ओसाका। ओसाका कहां पर है? जापान में। तीसरी नंबर की अगर बात की जाए तो थर्ड नंबर पे आ जाती है एडला, एडलाइडा, और एडलाइडा ये है कहां पर? ये ऑस्ट्रेलिया में है। ठीक है, पहले पे ऑकलैंड न्यूजीलैंड। नेक्स्ट, किस बैंक ने पार्टनर किया India Bulls Housing Finance Limited और आईआईएफएल होम फाइनेंस लिमिटेड के साथ towards co lending housing loan under priority sector lending? Bank का नाम पूछा गया है, सिंपल बता दो किस बैंक ने करा, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा किया गया है ये। फिर कहा जा रहा है कि ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्टस किसके द्वारा रिलीज किया गया, जिसमें इंडिया की जीडीपी का जो एस्टिमेट था ना वो ये कि 2022 के फिस्कल ईयर फॉर 2022 के फिस्कल ईयर में जो ग्रोथ दिखेगी इंडिया की जीडीपी में वो कितनी परसेंट रहेगी। ठीक है, तो ये ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्टस किसके द्वारा रिलीज किया गया, ये किया गया वर्ल्ड बैंक के द्वारा रिलीज। और जो ग्रोथ इसमें बताई गई इंडिया की जीडीपी फॉर फिस्कल ईयर 2020 वो क्या रहेगी, वो ग्रोथ आपकी 8.3% की। तो ऑप्शन क्या है आपका correct, option fourth World Bank. इसके अलावा अगर मैं बात करूं वर्ल्ड बैंक और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड दोनों का हेडक्वार्टर कहां पे होता है, वॉशिंगटन डीसी में। Next, who was appointed as the election commissioner of India in June 2021? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि इंडिया का इलेक्शन कमिश्नर कौन बने हैं नए, वो बने हैं आपके अनूप चंद्रा पांडे जी। ठीक है, और अगर मैं बात करूं आर्टिकल आपका
आर्टिकल किसका? For CEC, chief election commission का जो आपका आर्टिकल होता है वो मेरे को बता दो क्या है। सॉरी, यहाँ पे चीफ इलेक्शन नहीं, इलेक्शन कमीशन का, इलेक्शन कमीशन का जो आपका आर्टिकल है वो कौन सा होता है? वो है आपका 324। इलेक्शन कमीशन का जो आर्टिकल है कि इलेक्शन होंगे वो किसके अंडर आता है? आर्टिकल 324 के। और नए इलेक्शन कमिश्नर कौन बने हैं इंडिया के? अनूप चंद्रा पांडे जी। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए, Which deputy governor of RBI was reappointed for a period of 2 years? मतलब किन को रीअपॉइंट कर लिया है, किस डेप्यूटी गवर्नर ऑफ आरबीआई को रीअपॉइंट कर लिया है, कौन है वो बताओ? महेश कुमार जैन। ठीक है, तो महेश कुमार जैन ऑप्शन 5 आपका करेक्ट है। नेक्स्ट, एक चीज और याद रखिएगा इसमें, जो आरबीआई के आपके डेप्यूटी गवर्नर्स होते हैं ना, वो मैक्सिमम 4 ही हो सकते हैं एक बारी में, तो वो एक्सीड नहीं कर सकते 4 नंबर। और जो करंट अभी हम बात करें जो है, एक तो है महेश कुमार जैन, दूसरे हैं माइकल पात्रा जी, तीसरे हैं एम राजेश्वर राव, फिर है एम के जैन, और आपका है फिर एम के, अ, एम के जैन आपके महेश कुमार जैन हो गए, और एक और है आपके वो है राबी शंकर जी। ठीक है, 4 हो गए, महेश कुमार जैन, माइकल पात्रा, एम राजेश्वर राव और Rabi Shankar ji. Next, RBI gave approval for the reappointment of Chandrashekhar Ghosh as the MD and CEO of which bank? किस बैंक के एमडी एंड सीईओ की रीअपॉइंटमेंट के लिए अप्रूवल दिया गया आरबीआई के द्वारा? वो है बंधन बैंक के। अगला question, what which is the first Indian state to provide NFC based electronic identity cards to government employees? और इन्होंने डिजी लॉकर फैसिलिटी भी लॉन्च की फार्मर्स के लिए। तो दो क्वेश्चन हो गए, एक तो हो गया इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रॉनिक या फिर ई आइडेंटिटी कार्ड्स अपने गवर्नमेंट एम्प्लॉयज को दिए किस स्टेट ने, और उन्होंने ही अपनी डिजी लॉकर फैसिलिटी प्रोवाइड की फार्मर्स के लिए। तो ये स्टेट कौन सी है? पंजाब। इंपॉर्टेंट रहेगा तो मार्क करके चलिएगा। Next, Which country co-chaired the first edition of the Arab India Energy Forum along with India? Arab Energy India, uh, Arab Energy Energy, uh, Arab India Energy Forum को किस कंट्री ने को-चेयर किया और वो फर्स्ट एडिशन रहा? और फिर हम बात करेंगे सेकंड एडिशन का। तो first edition of Arab India Energy Forum किस कंट्री के साथ को-चेयर किया गया इंडिया के द्वारा? वो है मोरक्को। ठीक है, मोरक्को के साथ इन्होंने को-चेयर किया। सेकंड चीज, फिर मैं अगर बात करूं तो जो सेकंड एडिशन होगा वो 2023 में होगा। ठीक है, और कहां पे होगा? इंडिया में।
ऑल राइट, चलिए अब आपके लिए मैं एक क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूं, आपको बताना है जो फर्स्ट एडिशन अभी इन्होंने को चेयर किया इसकी लोकेशन क्या रहेगी, ये मुझे आप कमेंट करके बताओगे। दो तीन क्वेश्चन होते जा रहे हैं, साथ साथ नोट करके चलिए। मैं देखता हूं कि सब लोग जो वीडियो तो बहुत अच्छे से देखते हैं, सब करते हैं, लेकिन वो कमेंट नहीं करते नीचे, तो उनके लिए तो कमेंट करके जरूर बताओ, क्योंकि अगर आप सर्च करेंगे ना, आपको एक नहीं दो तीन चीज और आप सर्च करेंगे, पढ़ेंगे तो कुछ आपको वैल्यू मिलेगी, कुछ नॉलेज गेन होगी ही। Alright, next, Which insurance company partnered with Pay Nearby to launch first of its kind 3-in-1 insurance scheme called Purna Suraksha? Purna Suraksha ये किसके द्वारा लॉन्च की गई? ये की गई आपका India first life insurance company, option fourth के द्वारा। Next, what which is the number bank number one bank in the world as per the Forbes list, जो कि वर्ल्ड का बेस्ट बैंक ऑफ 2021 है। मतलब फोर्ब्स की एक लिस्ट है वर्ल्ड्स बेस्ट बैंक ऑफ 2021 के द्वारा, उसमें किस बैंक, कौन सा बैंक नंबर वन बैंक रहा, which is the number one bank, वो है डीबीएस बैंक। डीबीएस बैंक है कहां पर, इनका हेडक्वार्टर कहां पर है, ये भी पूछा जा सकता है, तो वो है सिंगापुर में। Next, India was ranked dash in global skills report 2021, और ये किसके द्वारा रिलीज की जाती है? ये रिलीज की जाती है, याद रखिएगा, कॉर्सेरा के द्वारा इसको रिलीज किया गया। और पूछा गया कि इंडिया की क्या रैंक रही ग्लोबल स्किल रिपोर्ट 2021 की में, तो जो इंडिया की रैंक रही वो रही सिक्सटी सेवेंथ। कॉर्सेरा क्या है, आपने देखा होगा, अगर आपको कोई ऑनलाइन कोर्स करना है या फिर आपको कोई किसी कोर्स में सर्टिफिकेशन कोर्स करना है जो आप कहते हैं, वो आप ऑनलाइन कर सकते हैं यूजिंग कॉर्सेरा। वहाँ पे काफ़ी सारे कोर्सेज अवेलेबल होते हैं एंड वहाँ पे आप जाके एनरोल हो सकते हैं। जैसे आप कॉलेज में जाते हैं, डिग्री लेते हैं, ऐसे ही आप ऑनलाइन इन पे जाके कुछ महीने का कोर्स होता है, दो महीने के, तीन महीने के, एज पर योर टाइम वहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं, तो आप वहाँ पे जाके कोर्स ले सकते हैं, that too certified course. Identify the banks that were listed by NITI Aayog for privatisation in 2022। किस बैंक के प्राइवेटाइजेशन के लिए नीति आयोग ने बताया गया, तो कौन से बैंक हैं वो बताओ, वो है आपके सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया और इंडियन ओवरसीज बैंक। तो करेक्ट ऑप्शन हो गया ऑप्शन फिफ्थ। नेक्स्ट, किसको एशिया पैसिफिक प्रोडक्टिविटी चैंपियन 2020 के अवार्ड से सम्मानित किया गया एशिया प्रोडक्टिविटी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा? तो किनको सम्मानित किया गया? आर एस सोढ़ी को सम्मानित किया गया। ठीक है, चलिए, और एक चीज और, ये आर एस सोढ़ी ना फर्स्ट इंडियन बने हैं जिनको ये आपके एशिया पैसिफिक प्रोडक्टिविटी चैंपियन 2020 के अवार्ड से सम्मानित किया गया। With which country did the Society of Indian Defence Manufacturers sign an MOU to boost bilateral defence industrial relationship? किसके साथ साइन किया गया? ये है स्वीडन के साथ। Next,
अगला है कि यूएनजीए जो कि यूनाइटेड नेशनल जनरल असेंबली की हाई लेवल मीटिंग के दौरान इंडिया का क्या टारगेट रहा एड्स को एलिमिनेट करने के, इन्होंने एक टारगेट सेट किया, वो है 2030 का। याद रखिएगा इसके साथ साथ इंडिया मलेरिया को भी एलिमिनेट करने की बात कर रहा है और उसका टारगेटेड ईयर रहेगा 2030। ठीक है, तो एड्स और मलेरिया दोनों को एलिमिनेट करने का जो टारगेटेड ईयर है वो सेम रहेगा 2030। Which bank launched Kavach personal loan scheme to provide collateral free loan up to 5 lakh रुपए फॉर कोविड नाइनटीन ट्रीटमेंट्स के लिए? मतलब कोई कोलेटरल आपको मतलब कुछ गिरवी नहीं रखना होगा या कुछ अपने प्रॉपर्टी के पेपर्स या कुछ भी नहीं दिखाना होगा अगर आपको 5 लाख रुपए तक का लोन चाहिए कोविड की ट्रीटमेंट के लिए। और ये अंडर क्या आया? कवच पर्सनल लोन। ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के। आरबीआई ने एक्सटेंड कर दी risk based internal audit system for all deposit taking housing finance companies and for non deposit taking HFCs with the asset size of कितना कितना एसेट साइज होना चाहिए उनका, and dash to enhance quality of auditing को बढ़ावा देने के लिए जो मिनिमम एक उनका डिपॉजिट रहा वो कितना बढ़ा दिया गया, मतलब एसेट साइज क्या होना चाहिए, कितना ज्यादा एसेट, एसेट साइज होना चाहिए, तो वो है आपका 5000 करोड़ रुपए का। Which bank topped among the PSU banks in the fiscal year 2021 in terms of loan and deposit growth? मतलब लोन प्रोवाइड किया गया और उस बैंक में सबसे ज्यादा अमाउंट डिपॉजिट हुआ, पैसा डिपॉजिट किया गया। कौन सा बैंक है टॉप किया है इस बैंक ने? यह है bank of Maharashtra. Bank of Maharashtra की बात करें 1935 में बना था, ठीक है, कहाँ बना था? इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? पुणे महाराष्ट्र में है। फिर अगर एमडी एंड सीईओ की बात करें तो ए एस राजीव इनके क्या है? MD and CEO. Next, किस इंश्योरेंस कंपनी ने पार्टनर किया माइक्रोसॉफ्ट के साथ for strengthening its customer support using Microsoft Azure? अपने कस्टमर सपोर्ट को स्ट्रॉन्ग करने के लिए किस इंडियन इंश्योरेंस कंपनी ने माइक्रोसॉफ्ट एज्योर के साथ टाई अप करा? तो क्या नाम है कंपनी का बताओ? जो कंपनी का नाम रहेगा आपका वो है ICICI Lombard general insurance company. ठीक है, चलो नेक्स्ट। नेक्स्ट हम बात करेंगे कौन बना है first Indian to be appointed as the president of International Narcotics Control Bureau. काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। आईएनसीबी जो कि इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के पहले इंडियन बने हैं जो कि प्रेसिडेंट बने हैं आईएनसीबी के, बताओ कौन है वो? वो है जगजीत पवादिया जी। ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, इसको मार्क करके चलिएगा। जगजीत पवादिया जी ये पहली इंडियन बनी है and she is a female. ठीक है, जगजीत पवादिया जी, ये फीमेल है, ये पहली इंडियन बनी है president of International Narcotics Control Bureau की। ऑलराइट, इनका जो टर्म रहेगा 5 साल का रहेगा, ये भी आप याद रखिएगा, ठीक है। एंड इसके अलावा ये पहली तो इंडियन बनी, ठीक है, और ये सेकंड वीमेन है, मतलब इनसे पहले एक वीमेन और रही थी जिन्होंने ये प्रेसिडेंसी की पोस्ट होल्ड करी थी आईएनसीबी की। चलो नेक्स्ट, इन जून इंडिया ने अपना रीटारगेट किया इथेनॉल ब्लेंडिंग का with petrol to dash. I repeat, India का रीटारगेटेड इट्स कितना, retargeted its 20% ethanol blending with petrol to कब तक, 2023 तक। तो ऑप्शन करेक्ट हुआ fourth. Dash top the Air INC global 150 cities index for financial attractiveness, while from Indian side New Delhi was ranked dash in the index. ठीक है, तो आपका मनामा, पनामा नहीं मनामा, और मनामा क्या है, ये कैपिटल सिटी किसकी है, बहरीन की। इन्होंने टॉप किया Air INC global 150 cities index में फॉर फाइनेंशियल अट्रैक्टिवनेस। ठीक है, मतलब लोग यहाँ पे पैसा इन्वेस्ट करें, जो बड़ी-बड़ी कंपनियों के सीईओ हैं, बढ़िया बड़ी कंपनी है, वो वहां पे आके पैसा इन्वेस्ट करें, लोग आए, ठीक है। तो उसमें जो अट्रैक्टिव फाइनेंशियल अट्रैक्टिवनेस था ना, उस इंडेक्स में मनामा ने टॉप किया। पूछा गया न्यू दिल्ली की क्या रैंक रहेगी इंडिया की, तो जो न्यू दिल्ली की रैंक रही ना वो रही 113। तो ऑप्शन तो यहीं खत्म हो गया, पहला ऑप्शन ठीक आपका। लेकिन अगर मैं आपसे पूछ लेता इसमें मुंबई की भी मुझे रैंक बताओ, तो मुंबई की क्या रैंक रही, वो 125वीं रैंक रही। ठीक, चलो next, which bank was the first in Asia Pacific region to partner with SWIFT to offer a cross border inward payment facility called Swift GPI Instant? Swift GPI Instant ये किस बैंक के द्वारा एक फर्स्ट एशिया पैसिफिक रीजन की पार्टनर की गई स्विफ्ट के साथ? एक ये फैसिलिटी है इनवर्ड पेमेंट फैसिलिटी, ठीक है, क्रॉस बॉर्डर आप मतलब दो कंट्रीज के बीच में पेमेंट कर सकते हो। तो किसके द्वारा ये लॉन्च की गई, और इसमें जो पेमेंट कर सकते हो ना उसका जो अमाउंट है ना वो 2 लाख तक कर सकते हो आप, ठीक है, 2 लाख रुपए तक। तो ये किसके द्वारा लॉन्च की गई, किस बैंक के साथ पार्टनर करके स्विफ्ट ने, ये की गई आईसीआईसीआई बैंक के साथ। आईसीआईसीआई बैंक ने स्विफ्ट के साथ पार्टनर किया, तो स्विफ्ट की भी फुल फॉर्म होगी कुछ अगर कैपिटल में लिखा है तो बिल्कुल है, society for world wide internet, uh, inter bank financial telecommunication. I repeat, society for world wide inter bank financial telecommunication, ठीक है। Next, which bank partnered, uh, which bank in partnership with Satin Credit Card Network became the first international bank to integrate with NPCI's UPI AutoPay platform? तो कौन सा बैंक बना, HSBC बैंक इंडिया, ये आपका बना। Next,
नेक्स्ट, एसबीआई ने एक एमओयू साइन किया सीएसएसएफ के द्वारा for bilateral cooperation in securities regulation. CSF पूछा जा रहा है कि जो आपका ये सीएसएफ है ना, ये फाइनेंशियल, फाइनेंशियल रेगुलेटर है किस कंट्री का? ये है आपका फ्रांस का, ठीक है। Next, to regulate fintech industries, a first of its kind inter-regulatory panel was constituted by the Financial Stability and Development Council in 2021. The panel member belongs to which organization? किस पैनल से बिलोंग करते हैं या किस ऑर्गेनाइजेशन से बिलोंग करते हैं आपके ये Financial Stability and Development Council के मेंबर, बताइए। ये आपके फाइनेंस मिनिस्ट्री से भी बिलोंग करते हैं, आईआरडीआई जो कि insurance regulatory authority of India, इससे भी, आरबीआई से भी और सेबी से भी बिलोंग करते हैं। तो करेक्ट ऑप्शन हो गया ऑप्शन 5, ठीक है। आज की वीडियो का आखिरी क्वेश्चन और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी कह सकते हैं इसको, ये है कि 2021 का इंटरनेशनल बुकर प्राइज किसने जीता और किस बुक के लिए जीता, दोनों चीज। तो जो जिन्होंने जीता वो है डेविड डायोप, ठीक है, और उनकी बुक का नाम रहा at night all blood is back, all blood is black, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको आज हमारी वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को मिला है तो जल्दी से जाइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को लाइक कर दें। और फ्रेंड्स अगर आपको हमारे कंटेंट से रिलेटेड या फिर हमारे कोई ऐप से इशू आ रहा है, कोई भी आप, आपको प्रॉब्लम है, तो आप हमारी जीमेल आईडी जो कि है support at the rate of AffairsCloud dot com या फिर हमारा नंबर nine six double seven triple three eight six two पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एंड हमारी टीम जल्दी से जल्दी आपके इशू को रिजॉल्व करने में आपकी सहायता करेगी। So take care.